नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ धीरज सिंह। जातीय जनगणना हो या विशेष राज्य की दर्जा, लगातार जेडीयू केंद्र सरकार से मांग कर रही है, लेकिन दोनों ही मुद्दों पर BJP की जो रुख है वो जेडीयू से अलग है। हमारे साथ बात करने के लिए JDU MLC गुलाम रसूल साहब हैं। सर, लगातार आप लोग की मांग रही है कि जातीय जनगणना भी होनी चाहिए। nitish kumar ने भी आज फिर कहा है कि सर्वदलीय बैठक बुलाएंगे, जो भी निर्णय होगा सर्वसम्मति से होगा, चाहे bihar सरकार अपने खर्चे पर कराए या जो निर्णय लेना हो, लेकिन BJP से साफ एतराज जता रही है।
देखिए, इससे पहले भी भारत के प्रधानमंत्री से हमारे नेता bihar के माननीय मुख्यमंत्री आदरणीय श्री nitish kumar जी ने सर्वदलीय बैठक बुलाकर एक साथ सभी दल को लोगों को लेकर माननीय प्रधानमंत्री से मुलाकात भी की, अपनी भावना भी व्यक्त की और जातीय आधारित जनगणना का डिमांड भी किया। समर्थन में वो तमाम दल थे bihar के, और केवल bihar नहीं, झारखंड भी कह रहा कि जाति आधारित हो, बंगाल भी कह रहा जाति आधारित हो, यूपी भी कह रहा कि जाति आधारित हो। तो देश के विभिन्न राज्यों के माननीय मुख्यमंत्री और अलग-अलग तमाम पॉलिटिकल पार्टीज इस बात को मान रही हैं कि एक बार केवल जाति आधारित जनगणना हुआ, उसके बाद नहीं हुआ। तो जाति आधारित जनगणना से नुकसान क्या है भाई? एक बार करा तो दीजिए, ताकि पता तो चल जाए कि किस जाति का सामाजिकली, पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली, एजुकेशनली क्या ग्रोथ है। वोट चाहिए सभी जाति का, लेकिन किस जात की कितनी संख्या है, इसकी जनगणना में क्यों परेशानी है, क्या दिक्कत है? अगर वोट सबका ले रहे हैं तो एक बार सबका जातीय आधारित जनगणना करा दीजिए। उसके लिए कोई अलग से स्पेशल पैसा तो लगना नहीं है। उस कागज में सिर्फ एक ही कॉलम तो बढ़ाना है, तो एक लाइन बढ़ाने के लिए अनेकों राज्य गुहार लगा रहे हैं। इस पर हमको उम्मीद है कि आदरणीय प्रधानमंत्री जी और केंद्र की सरकार को विचार करना चाहिए।
लेकिन BJP तो लगातार कह रही है कि जो लोग जातीय जनगणना की मांग कर रहे हैं वो केवल जात पात की राजनीति करते, इसीलिए उनका इस तरह का मांग है। जात पात की राजनीति से bihar उबर चुका है, अब इस तरह की मांग नहीं मानी जाएगी।
फिर जातीय आधारित देखकर लोग टिकट क्यों देते हैं? जातीय आधारित देख करके ट्रांसफर पोस्टिंग क्यों होती है?
जातीय समीकरण देख करके क्यों चुनाव में मैदान में उतारा जाता है? ये एक नुकसान तो बताइए ना। वोट चाहिए जातीय आधारित, उम्मीदवार चाहिए जातीय आधारित, तो जातीय आधारित सर्वे करा दीजिए, क्या दिक्कत है?
विशेष राज्य की दर्जा की मांग को भी लेकर आपकी मांग रही है, लेकिन BJP कह रही है कि bihar में उस तरह की स्थिति अभी नहीं हुई है, जो मैदानी क्षेत्र है उन क्षेत्रों को विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिल सकता है।
जब स्पष्ट है कि इससे पहले भी विशेष राज्य के दर्जा के लिए सारे दलों ने समर्थन किया था, तो जो लोग आज कह रहे हैं कि लॉजिक दे रहे हैं, वो लोग भी उस समर्थन में थे। और अब भी जब हमारे नेता माननीय श्री nitish kumar जी भारत के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी से मिलने आए थे, तो ये सभी दल के लोग थे ना, सभी दल के लोगों ने मिलकर सामूहिक रूप से सभी पार्टी और सभी दल के लोग थे ना, तो उसमें तो वो भी थे। तो इसका मतलब यह है कि नेतृत्व तो कह रहा है कि bihar को विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए, और जब नीति आयोग ने स्पष्ट कर दिया कि bihar पिछड़ा है, तो क्यों पिछड़ा है? विकसित देश बनाने के लिए उसी समय न ये विकसित देश संभव होगा जब कोई राज्य पीछे न रह जाए। तो विश्व गुरु उसी समय कंप्लीट होगा जब bihar को विशेष राज्य का दर्जा देकर इसको विकसित बना दिया जाएगा, तब जाकर विश्व गुरु की बात या विकसित देश की जो कल्पना है वो पूरी हो पाएगी।
एक आखिरी सवाल है कि ये दो दोनों जो मुद्दे हैं, चाहे जातीय जनगणना की बात हो या विशेष राज्य की दर्जे की मांग हो, दोनों मुद्दों पर BJP और जेडीयू की जो विचार है, जो सोच है, अलग है। तो क्या आपको लगता है कि आप चूंकि जिस पार्टी से आते हैं, JDU एमएलसी हैं, nitish kumar को और जो आपके पार्टी नेतृत्व हैं उनको समय रहते BJP से किस तरह का संबंध रखना, चूंकि लगातार इस तरह के दोनों के बीच संबंध में खटास की भी खबरें आती रहती है, तो समय रहते उनको कुछ कड़ा फैसला लेना चाहिए?
ऐसा है कि इसमें किसी फैसले की आवश्यकता नहीं, ये मुद्दे की बात है और मुद्दा आधारित बातें होनी चाहिए और जनहित में, देश हित में, राज्य हित में, bihar हित में जो जो मुद्दे हैं उसको लेकर हमारे नेता जनता दल यू के आदरणीय श्री nitish kumar जी ने हर प्लेटफार्म पर, वो चाहे समाज सुधार का इशू हो या जल जीवन हरियाली का इशू हो या आपके जल संचय का इशू हो जो जनहित से जुड़े हुए मामले हैं तो उन्हीं जनहितों में जातीय आधारित जनगणना भी है और bihar का विशेष राज्य का दर्जा भी है। और इन दोनों पर हमारी पार्टी का आज से नहीं प्रथम दिन से ये स्टैंड है, आगे भी रहेगा। उस वक्त तक हम अपनी बात, अपना डिमांड सरकार के सामने रखते रहेंगे जब तक कि हम सफल नहीं हो जाते।
तो साफ तौर पर जातीय जनगणना हो या फिर विशेष राज्य के दर्जे की मांग, तब तक जेडीयू मांग करती रहेगी जब तक इनकी मांगें पूरी नहीं हो जाती। दिल्ली से News4Nation के लिए मैं धीरज सिंह।